Hello students, welcome to UPCISS O level M four R five series का लेक्चर नंबर 27 है और हमने पिछले वीडियो में सी लैंग्वेज का Introduction देखा था और उसी के साथ हमने C, C plus plus and embedded C इन तीनों लैंग्वेज में क्या डिफरेंस है ये भी हमने समझ लिया था और कोड ब्लॉक सॉफ्टवेयर को भी हमने डाउनलोड इंस्टॉल करना देख लिया था, जिस पर हम सी लैंग्वेज की कोडिंग यानी प्रोग्रामिंग करेंगे। इसी सॉफ्टवेयर में हम सी लैंग्वेज का प्रोग्राम लिखेंगे और यहीं पर उस प्रोग्राम को कंपाइल करके रन करेंगे। ठीक है, तो इसे हमने पिछले वीडियो में डाउनलोड इंस्टॉल करना देख लिया था और हमने एक प्रोजेक्ट भी बनाया था। तो जो हमने प्रोजेक्ट बनाया था अगर उसी को ओपन करना चाहें तो उसके लिए हमें यहाँ पर जाना है ओपन में, और अगर नया प्रोजेक्ट बनाना हो तो उसके लिए हमें जाना है क्रिएट अ न्यू प्रोजेक्ट में। तो यहाँ पर हम एक बार फिर से आपको नया प्रोजेक्ट बना करके दिखा देते हैं। तो देखिए उसके लिए हमें जाना है क्रिएट अ न्यू प्रोजेक्ट और यहाँ पर हमें कंसोल एप्लीकेशन को सेलेक्ट करना है, फिर यहाँ पर हमें गो करना है और फिर यहाँ पर हमें नेक्स्ट करना है, फिर यहाँ पर हमें चूज करना है सी लैंग्वेज, क्योंकि हम सी में कोडिंग करेंगे। हम चाहें तो सी प्लस प्लस में भी कर सकते हैं, मतलब कोड ब्लॉक पर ही हम सी प्लस प्लस की भी कोडिंग कर सकते हैं। ठीक है, फिलहाल यहाँ पर सी को चूज करते हैं। प्रोजेक्ट टाइटल यानी क्या नाम रखना चाहते हैं, तो यहाँ पर हम डेमो नाम का प्रोजेक्ट बनाते हैं। ठीक है, हमारा जो प्रोजेक्ट का टाइटल है वो क्या है, डेमो, और इसे हम किस फोल्डर में सेव करना चाहते हैं तो यहाँ पर एक डेस्कटॉप पर फोल्डर बना लेते हैं। ठीक है, डेस्कटॉप पे एक नया फोल्डर बना लेते हैं, न्यू एंड फोल्डर। तो यहाँ पर मैंने सी प्रोग्रामिंग नाम का एक फोल्डर बना लिया है। ठीक है, आप किसी भी नाम का बना सकते हैं। इसको मैं सेलेक्ट करता हूँ तो ये सी प्रोग्रामिंग नाम के फोल्डर में डेमो वाला हमारा प्रोजेक्ट जो है ये सेव होगा। नेक्स्ट करते हैं, यहाँ पर हमें कंपाइलर सेलेक्ट करना है, G N U G C C by default यही सेलेक्ट होकर आएगा, तो इसी को हमें सेलेक्ट करके फिनिश कर देना है। ठीक है, तो ये हमारा प्रोजेक्ट बन जाएगा। इसे ओपन करने के लिए यहाँ पर देखिए सोर्स फाइल, सोर्स का मतलब जहाँ पर हमारा कोड लिखा है, तो ये मेन डॉट सी ये हमारी सोर्स फाइल है, यानी कि इसी में हम कोडिंग लिखेंगे, इसी में प्रोग्राम लिखेंगे। ठीक है, तो मेन डॉट सी इसको डबल क्लिक करके ओपन करते हैं तो इसमें आप देखेंगे एक बेसिक सा सिंपल सा कोड यहाँ पर लिखा हुआ है। हेलो वर्ल्ड को प्रिंट करने के लिए ये प्रोग्राम बाय डिफॉल्ट लिख के आया है। इसे हम कंट्रोल प्लस के साथ जूम और कंट्रोल माइनस के साथ जूम माइनस कर सकते हैं। ठीक है, मतलब zoom plus minus, control plus और कंट्रोल माइनस के साथ कर सकते हैं। तो ये यहाँ पर एक बेसिक सा कोड है जिसमें हेलो वर्ल्ड को प्रिंट करने के लिए लिखा गया है। पिछले वीडियो में हमने इसे बिल्ड और रन करना बताया था। बिल्ड का मतलब इसे कंपाइल करना, जो कि आप यहाँ से कर सकते हैं। तो देखिए ये कंपाइल हो चुका है, इसमें जीरो एरर यानी कोई भी एरर नहीं है। और यहाँ पर से यहाँ से इसे आप रन कर सकते हैं। और इसे इस विंडो को हटाने के लिए यानी जब आपका प्रोग्राम रन हो जाएगा तो उसके लिए यहाँ पर आप press any key to continue यानी कि एंटर बटन प्रेस करके आप इसे हटा सकते हैं, या फिर आप बिल्ड एंड रन यहाँ से एक साथ कर सकते हैं। तो बिल्ड एंड रन यहाँ से आप करेंगे तो तब भी आपका प्रोग्राम जो है पहले कंपाइल होगा और रन होगा, दोनों चीज़ें एक साथ होंगी। ठीक है, और बाकी आप चाहें तो यहाँ से भी एंटर करके इसे हटा सकते हैं या फिर क्लोज भी कर सकते हैं। लेकिन अगर आप क्लोज करेंगे, लेकिन अगर आप उसे डायरेक्टली क्लोज करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये वार्निंग हमें मिलेगी, मतलब कि जो आपकी प्रोसेस है वो टर्मिनेट हो गई है। क्लियर है, क्योंकि बीच से ही हम वापस आ गए इस वजह से। और अगर आप एंटर करते हैं तो हमारी जो जो पूरा कोड है वो एग्जीक्यूट होता है। क्लियर है, चलिए तो ये चीज़ आपकी बेसिक क्लियर हो गए। वापस आते हैं नोट्स की तरफ। तो अभी यहाँ पर हमारा जो अगला टॉपिक था यानी कि हमें सी लैंग्वेज के सिंटैक्स के बारे में पढ़ना है, यानी कि सी में किस तरीके से प्रोग्राम लिखा जाता है, उसका सिंटैक्स क्या है, रूल क्या है, उसे समझते हैं। तो सिंटैक्स का मतलब सीधा होता है हर एक प्रोग्रामिंग लैंग्वेज का, कोई भी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज हो, अगर हाई लेवल प्रोग्रामिंग लैंग्वेज की बात करें तो ढाई हज़ार से लेकर तीन हज़ार इससे भी ज़्यादा प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस अवेलेबल हैं। ठीक है, इसमें से अगर आपको दो से तीन प्रोग्रामिंग लैंग्वेज भी आती होंगी, ठीक है, लगभग दो तीन प्रोग्रामिंग लैंग्वेज अगर आती हैं तो आप फिर उसके बाद कोई भी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज अपने आप से ही सीख सकते हैं, बस उसके सिंटैक्स के बारे में आपको पता होना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पर अगर आप o level के स्टूडेंट हैं और जावा स्क्रिप्ट और पाइथन अगर आपने पहले से पढ़ रखी है तो यहाँ पर सी लैंग्वेज को समझने में ज़रा सी भी दिक्कत नहीं होगी। सिर्फ आपको सी लैंग्वेज में जो सिंटैक्स हैं, जो इसमें फंक्शंस वगैरह हैं, उन्हीं के बारे में समझना है और बाकी आपको सी लैंग्वेज तुरंत समझ में आ जाएगी। लेकिन यहाँ पर हो सकता है कुछ ऐसे भी स्टूडेंट्स हों जो कि एज अ इंटरेस्ट, मतलब वो o level course तो नहीं कर रहे हैं लेकिन डायरेक्टली यहाँ पर वो iot यानी इंटरनेट ऑफ थिंग्स पढ़ रहे हैं, जिसकी वजह से उनको सी लैंग्वेज भी पढ़ना पड़ेगा। तो उनको भी यहाँ पर हम क्लियर कर देते हैं, आपको भी समझ में आएगा क्योंकि हम इसको पूरा बेसिक से लेके चलेंगे, ठीक है। तो जिन्हें आता है उन्हें तो अच्छी तरीके समझ में आएगा आएगा ही, और जिन्हें नहीं आता है उनको भी हम पूरा बेसिक से ही पढ़ाएंगे, ठीक है। तो चलिए यहाँ पर स्टार्ट करते हैं। और सी का जो सिंटैक्स है यानी बेसिक सा प्रोग्राम है हेलो वर्ल्ड को प्रिंट करने के लिए, ये यहाँ पर मतलब हर लाइन का क्या मतलब है इसको समझते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर ये जो एग्जाम्पल यहाँ पर आप देख सकते हैं वही सेम एग्जाम्पल आपका यहाँ पर कोड ब्लॉक में भी है जो आपका फर्स्ट प्रोग्राम था, बस इसमें ये वाली जो लाइन है ये एक्स्ट्रा है। तो ऐसा करते हैं कि इसको हम डिलीट कर देते हैं, इसके बारे में हम आगे आपको बताएंगे कि ये क्या है। ये एक्चुअली लाइब्रेरी होती है, तो इसमें बाय डिफॉल्ट दो इंसर्ट होके आई हैं, हमें दोनों की ज़रूरत होती है, लेकिन अलग अलग टाइप के काम को करने के लिए हमें अलग अलग लाइब्रेरी की ज़रूरत पड़ती है। लेकिन जो आप ये वाली लाइब्रेरी देखेंगे जो भी बची हुई है एस टी डी I O, ठीक है, एस टी डी मतलब स्टैंडर्ड आई ओ यानी कि इनपुट आउटपुट, ठीक है। तो standard input output dot H, dot H जो होता है ये हेडर फाइल का एक्सटेंशन होता है। जिस तरीके से हर एक फाइल का मतलब जैसे आप अगर एम एस वर्ड में कोई फाइल बनाएंगे तो उसका क्या होता है dot D O C X extension होता है, वीडियो का डॉट एम पी फोर होता है, और ऑडियो जो होती है उसका एम पी थ्री, इमेज का J P G, P N G, तो ये सब एक्सटेंशन होते हैं हर एक फाइल के। तो इसी तरीके से जो सी लैंग्वेज की जो हेडर फाइलें होती हैं उसका एक्सटेंशन डॉट एच होता है, इसे आप याद कर लें, ठीक है। तो ये एस टी डी I O जो है ये एक सी की हेडर फाइल है, यानी कि एक लाइब्रेरी है सी की जिसका एक्सटेंशन डॉट एच है। तो इसे हमें इंसर्ट करना देखिए कंपलसरी होता है। देखिए इसके नाम से ही पता चलता है एस टी डी I O यानी कि स्टैंडर्ड इनपुट आउटपुट। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट लाइब्रेरी होती है क्योंकि हम इस प्रोग्राम में यानी अपने सी प्रोग्राम में जो भी इनपुट और आउटपुट फंक्शन होंगे, जैसे ये प्रिंटफ फंक्शन जो है ये एक आउटपुट फंक्शन है, यानी कि हमें अगर हेलो वर्ल्ड प्रिंट करना है तो ये एक तरह का आउटपुट फंक्शन है। तो ये क्या करेगा, इसको प्रिंट कर देगा, यानी प्रिंटफ फंक्शन में जो भी लिखा हुआ है ये प्रिंट हो जाएगा। तो ये एक आउटपुट फंक्शन है। तो ये फंक्शन तभी काम करेगा जब आपकी ये लाइब्रेरी यहाँ पर इंक्लूड होगी। इंक्लूड मतलब ये कीवर्ड है, ठीक है। इंक्लूड कीवर्ड का यूज करके हम किसी भी लाइब्रेरी को इंक्लूड कर सकते हैं। इसका सिंटैक्स सिंपल है, हमें हैश साइन के साथ में इंक्लूड कीवर्ड को यूज करना है और ध्यान रखना ये कैस सेंसिटिव है, यानी कि स्मॉल लेटर कैपिटल लेटर का ध्यान रखना है, जैसे एज it is रहेगा। और एंगल ब्रैकेट के अंदर, एंगल ब्रैकेट के अंदर यहाँ पर हमारी जो है फाइल होगी यानी कि जो हेडर फाइल होगी, लाइब्रेरी होगी, उसका नेम एक्सटेंशन के साथ में। तो इस तरीके से हम अपनी जो हेडर फाइल है वो इंक्लूड कर सकते हैं। तो इसमें क्या होगा कि इस हेडर फाइल में जो भी कोड लिखा गया होगा वो हमारे इस प्रोग्राम में इंक्लूड हो जाएगा, मतलब इसमें जो भी फंक्शन वगैरह होंगे उन्हें हम यहाँ पर यूज कर सकते हैं। बात समझ में आ गई। और अगर इसे इंक्लूड नहीं करेंगे तो इसमें लिखा हुआ प्रोग्राम यूज़ नहीं कर सकते, तो यानी हम प्रिंटफ फंक्शन को यूज़ नहीं कर सकते। बाकी मेन फंक्शन क्या है इनके बारे में चलिए नोट्स की तरफ बढ़ते हैं और वहाँ से समझते हैं। तो यहाँ पर ये छोटा सा जो एग्जाम्पल है वही सेम कोड ब्लॉक में भी है। और यहाँ पर देखिए लाइन नंबर वन, यहाँ पर देखिए इसमें ये आपकी लाइन नंबर वन है, ये आपकी लाइन नंबर टू है जो कि पूरी ब्लैंक है, मतलब इसमें कुछ नहीं लिखा है। ये आपकी लाइन नंबर थ्री है, ये लाइन नंबर फोर है, ये लाइन नंबर फाइव और ये लाइन नंबर सिक्स है, ठीक है। टोटल छः लाइनें हैं। तो अब इनको एक एक करके समझते हैं कि किस लाइन में क्या लिखा है और वो क्यों लिखा गया है, कंपलसरी है या फिर नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए लाइन नंबर वन में वही चीज़ बताई गई जो अभी थोड़ी देर पहले हमने आपको बताई, हैच इंक्लूड, यानी कि इस तरह से लाइन नंबर वन में कोड लिखा हुआ है जो कि क्या है, हमारी हेडर फाइल है, ठीक है। हेडर फाइल है लाइब्रेरी की, that let us work with the input and output function, यानी जो कि इनपुट और आउटपुट फंक्शन के साथ में काम करती है। जैसे एग्जाम्पल के लिए प्रिंटफ फंक्शन है जो कि लाइन नंबर फोर पर लिखा गया है, यानी कि लाइन नंबर फोर पर जो प्रिंटफ फंक्शन है ये इसी लाइब्रेरी में लिखा गया है, ठीक है। ये जो लाइन नंबर फोर है इसमें जो प्रिंटफ फंक्शन है वो इसी लाइब्रेरी से लिया गया है। तो अगर ये लाइब्रेरी नहीं होगी तो हम इस फंक्शन को भी यूज़ नहीं कर सकते, ठीक है। तो ये चीज़ बताई गई है। और फिर यहाँ पर आप नीचे बढ़ेंगे तो थोड़ा सा एक हिंट, मतलब यहाँ पर एक लाइन पढ़ेंगे, इसमें बताया गया कि अगर आप इस लाइन का मतलब नहीं समझ पा रहे हैं, ठीक है, तो कोई दिक्कत नहीं है, आप इसको ऐसे समझ सकते हैं कि ये आपको ये वाली लाइन जो है ये हमेशा हर प्रोग्राम में आपको ऊपर देखने को मिलेगी, ठीक है। तो ये चीज़ यहाँ पर बताई गई है, ये कंपलसरी होती है, ठीक है। ये नहीं होगी तब तक आप इनपुट आउटपुट फंक्शन यूज़ नहीं कर सकते। फिर यहाँ पर देखिए लाइन नंबर टू पे बताया गया कि ये एक ब्लैंक लाइन है और जो सी लैंग्वेज है ये व्हाइट स्पेस को इग्नोर करता है। ये आपकी जो ब्लैंक लाइन हो गई या मतलब आ, कुछ भी, मतलब कोई भी व्हाइट स्पेस, व्हाइट स्पेस का मतलब सीधा है, जैसे यहाँ पर आप देखेंगे ये आपका क्या है, ये आपका व्हाइट स्पेस है, यहाँ पर भी ये भी व्हाइट स्पेस है, ये आपका व्हाइट स्पेस है। तो ये जो व्हाइट स्पेस होता है ना, इसी को बोलते हैं व्हाइट स्पेस, और ये सी लैंग्वेज या कोई भी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज इग्नोर करती है, ठीक है। तो ये चीज़ है। और ये व्हाइट स्पेस इसलिए दिया जाता है ताकि हमारा जो कोड है उसकी रीडेबिलिटी अच्छी रहे, मतलब पढ़ने में सही लगे, समझ में आए। जैसे अगर हम चाहते तो यहाँ पर इंट, मतलब यहाँ पर ये न्यू लाइन नहीं देते, मतलब इंट को यहीं से लिख सकते थे, और ये वाला जो करली ब्रैकेट है इसे हम यहीं पर बंद कर सकते थे, और यहाँ पर जो प्रिंट वाली लाइन है वो यहाँ पर रख सकते थे, मतलब एक ही लाइन में पूरा कोड इस तरह से कर सकते थे हम, ठीक है। लेकिन उससे रीडेबिलिटी जो है वो अच्छी नहीं रहती। जैसे एग्जाम्पल के लिए आपको बता दें तो देखिए यहाँ पर आ, सबसे पहले तो ये जो आपके करली ब्रैकेट ओपन हुए हम इसको इस तरह से रख सकते हैं, ये भी देखिए चला गया उस तरह से, और ये भी ऊपर ऐसे चला गया, और ये भी चला गया, ठीक है। और यहाँ से भी हमने हटा दिया। तो अब देखिए पूरा कोड हमारा इस तरीके से दो लाइन में आ गया। अभी भी अगर इसे हम रन करेंगे तो हमारा कोड प्रॉपर वर्क करेगा। आप देख सकते हैं हेलो वर्ल्ड प्रिंट हो रहा है, लेकिन इसमें रीडेबिलिटी अच्छी नहीं रहेगी, ठीक है। इसमें पता नहीं चल पा रहा है अभी तो चलो दो ही लाइन का कोड है, लेकिन आगे चल के मतलब काफ़ी बड़े बड़े कोड होते हैं, तो इसलिए यहाँ पर हमें ध्यान रखना होता है, ठीक है। ये हो गया, तो अभी यहाँ पर ओके है, कोई दिक्कत नहीं है।
तो इसको हमने वापस से वैसे ही कर दिया, इसको हम सेव कर देते हैं एक बार, कंट्रोल एस सेव हो गया। चलिए वापस आते हैं, तो यहाँ पर line number one, line number two दोनों कंप्लीट हो गए। लाइन नंबर थ्री की बात करते हैं, तो जो लाइन नंबर थ्री है यानी कि यहाँ पर जो हमारा मेन फंक्शन लगा हुआ है, तो देखिए एक चीज़ यहाँ पर समझ लीजिए कि सी लैंग्वेज में जो भी हम प्रोग्राम यानी कोड लिखते हैं वो हमेशा मेन फंक्शन के अंदर ही लिखते हैं, ठीक है, मेन फंक्शन के अंदर, क्योंकि जो जब इसे हम यहाँ से रन करते हैं तो मेन फंक्शन के अंदर लिखा हुआ जो प्रोग्राम होता है वही हमारा एग्जीक्यूट होता है, वही रन होता है। इस चीज़ का ध्यान रखना है आपको, ठीक है। मेन फंक्शन के अंदर लिखे हुए मतलब जो प्रोग्राम है वो रन होते हैं। क्लियर है, ये चीज़ क्लियर हो गई, इसमें कोई कंफ्यूजन नहीं होनी चाहिए। मतलब जैसे ही हम रन करेंगे तो सबसे पहले क्या होगा, मेन फंक्शन हमारा एग्जीक्यूट होगा। अब इस फंक्शन के अंदर हम कोई ऐसा फंक्शन यूज कर रहे हैं जैसे प्रिंटफ फंक्शन ही है जो हम यूज कर रहे हैं, तो इसे एक यहाँ पर डिफाइन कहाँ किया गया है, इस लाइब्रेरी में, तब ये बाद में मतलब यहाँ से उसको फैच करेगा, वो अलग चीज़ है, लेकिन सबसे पहले मेन फंक्शन ही एग्जीक्यूट होगा। और जो वेरिएबल्स वगैरह बनाएंगे वो हम बाहर बनाएंगे मेन फंक्शन के, ठीक है, वो हम मेन फंक्शन के बाहर बनाएंगे, अंदर भी बना सकते हैं। अब बाहर बनाने और अंदर बनाने में क्या डिफरेंस है वो हम आगे समझेंगे जब वेरिएबल्स बनाएंगे, ठीक है। चलिए वापस आते हैं लाइन नंबर थ्री में जो मेन फंक्शन है ये हमेशा ऐसे ही रहेगा और मेन फंक्शन का ये ब्लॉक ऑफ कोड बनता है, मतलब यहाँ से ये करली ब्रैकेट स्टार्ट और यहाँ पर ये क्लोज है, तो ये पूरा बीच का अंदर का जो एरिया है ये मेन फंक्शन का एरिया है, क्लियर है। और इसी के अंदर लिखा हुआ जो भी कोड होगा वो लाइन बाई लाइन एग्जीक्यूट होगा। यहाँ पर दो चीज़ें होती हैं, देखिए दो टाइप की स्टेटमेंट होती हैं, एक होती है वन लाइन स्टेटमेंट और दूसरी होती है ब्लॉक ऑफ स्टेटमेंट। तो ये जो हमारा प्रिंटफ फंक्शन है या जो हमारा रिटर्न है, ये दोनों जो लाइनें हैं ये क्या है, वन लाइन स्टेटमेंट है, ये क्या है, वन लाइन स्टेटमेंट, ठीक है। जिसमें क्या होता है कि लाइन के लास्ट में हमारा लगता है टर्मिनेटर, टर्मिनेटर यानी कि सेमी कॉलन, इसे टर्मिनेटर बोला जाएगा। तो ये हमारा टर्मिनेटर लगा, इसका मतलब यहाँ पर हमारी लाइन खत्म, क्लियर है। तो ये वन लाइन स्टेटमेंट है और इसी तरह से ये दूसरी लाइन है। और जो ब्लॉक ऑफ स्टेटमेंट होता है तो ये हमारा ब्लॉक ऑफ स्टेटमेंट बनता है। जैसे यहाँ पर आप देखेंगे करली ब्रैकेट ओपन और ये करली ब्रैकेट क्लोज, तो ये हमारा क्या है, ये ब्लॉक ऑफ स्टेटमेंट है पूरा, क्लियर है। तो ये टू टाइप के स्टेटमेंट होते हैं, तो ध्यान रखना है। Block of statement curly bracket से रिप्रेजेंट होता है और वन लाइन स्टेटमेंट जो है वो सेमी कॉलन के साथ टर्मिनेट होती है। और जो पैरेंथेसिस आप देखेंगे तो ये पैरेंथेसिस हमेशा फंक्शन के आगे लगते हैं। जैसे प्रिंटफ भी फंक्शन है तो यहाँ पर देखिए पैरेंथेसिस लगे हुए हैं, मेन फंक्शन में भी लगे हुए हैं, तो जो भी फंक्शन होते हैं उसमें पैरेंथेसिस कंपलसरी होता है। चलिए वापस आते हैं, लाइन नंबर थ्री समझ में आ गया होगा। इसमें जो इंट कीवर्ड यूज किया गया है तो इंट एक्चुअली क्या है, ये डेटा का टाइप है, मतलब डेटा टाइप के बारे में आगे हम पढ़ेंगे, तो ये डेटा टाइप है। तो मेन फंक्शन का मतलब यहाँ पर यह है कि हमारा ये जो मेन फंक्शन है ये इंटीजर टाइप का है। अभी चूंकि इसमें कुछ खास नहीं है तो यहाँ पर इंटीजर टाइप का ये हमारा मेन फंक्शन है। और रिटर्न का मतलब यहाँ पर ये है कि इस फंक्शन के बाहर कुछ नहीं जाएगा, मतलब फंक्शन रन होने के बाद रिटर्न जो होगा वो जीरो हो जाएगा। रिटर्न क्या होता है, तो देखिए जब भी हम किसी फंक्शन को कॉल करते हैं तो फंक्शन का कुछ ना कुछ रिटर्न होता है, अगर वो रिटर्न दे रहा है तो। लेकिन यहाँ पर ये जो रिटर्न है ये इस मेन फंक्शन के लिए है। जब मेन फंक्शन ये कॉल होगा, अब कॉल क्या होता है, तो कॉल का मतलब सीधा है कि मेन फंक्शन यहाँ पर हमने लिखा तो जब भी इस कोड को एग्जीक्यूट करेंगे तो ये रन होगा, एग्जीक्यूट होगा, ठीक है। और जब एग्जीक्यूट होगा तो इसका कुछ ना कुछ रिटर्न होगा। एग्जाम्पल के लिए आपने एक्सेल वगैरह पढ़ा होगा तो सम फंक्शन होता है एक्सेल में। सम ने हमने लिखा फाइव कॉमा सिक्स, ठीक है। तो ये हमारा सम क्या है, फंक्शन है। फाइव और सिक्स क्या है, वेरिएबल भी हो सकते हैं, वैल्यू भी हो सकती है, लेकिन सम फंक्शन के लिए ये क्या है, यहाँ पर ये आर्गूमेंट और पैरामीटर्स हैं, ठीक है। तो अब यहाँ पर जब सम फंक्शन को हम कॉल करेंगे, यानी इतना लिख करके जब एंटर बटन प्रेस करेंगे तो यहाँ पर फाइव और सिक्स इलेवन होगा। तो ये जो इलेवन होगा ना, तो ये सम फंक्शन जब कॉल होगा, कॉल होगा यानी लिखा और एंटर किया तो ये हमारा कॉल हुआ। कॉल होने के बाद इसका रिटर्न क्या आया, इलेवन, रिटर्न क्या आया, इलेवन। तो ये यहाँ पर इलेवन जो है, जो रिजल्ट हमारा है, ये इस फंक्शन का पर्टिकुलर क्या होता है, रिटर्न होता है। क्लियर है? तो यही चीज़ है, लेकिन इसका रिटर्न जो है वो जीरो इसलिए यहाँ पर डाल दिया गया ताकि इस फंक्शन का रिटर्न बाहर ना जाए, कुछ भी ना जाए, मतलब रिटर्न जीरो सेट हो जाए ऑटोमेटिक। ये चीज़ें हैं, धीरे धीरे आपको ये चीज़ें समझ में आएंगी, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। बाकी अगर रिटर्न जीरो इस लाइन को हम हटा भी देते हैं तब भी यहाँ पर कोई दिक्कत नहीं है, हमारा कोड जो है वो प्रॉपर वर्क करेगा, ठीक है। चलिए वापस आते हैं नोट्स की तरफ। लाइन नंबर फोर में सिंपली यहाँ पर प्रिंटफ फंक्शन है। प्रिंटफ फंक्शन यानी कि ये हमारा एक फंक्शन है और इस फंक्शन में हम डबल कोट के अंदर कुछ भी प्रिंट कर सकते हैं, ठीक है। कुछ भी यानी हेलो वर्ल्ड या जो मर्जी वो प्रिंट कर सकते हैं। यहाँ पर चेंजेस भी हम कर सकते हैं। और ये जो हमारा स्लैश एन यहाँ पर आप देख सकते हैं, ये एक्चुअली स्किप सीक्वेंस होते हैं। स्किप सीक्वेंस क्या होते हैं इनके बारे में अभी हम देखेंगे। ये न्यू लाइन के लिए होता है। जैसे आप चाहते हैं कि हेलो और वर्ल्ड ये दोनों अलग अलग लाइन में प्रिंट हों तो हम इसके बीच में स्किप सीक्वेंस दे सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर हमारा स्लैश एन, ठीक है, स्लैश एन, तो यहाँ पर भी हमारी एक न्यू लाइन आ जाएगी। देखिए अब हेलो और वर्ल्ड दोनों अलग अलग लाइन में इस तरीके से प्रिंट होंगे, ठीक है। और बाकी यहाँ पर आप वर्ल्ड के पहले यहाँ पर आप देखेंगे स्पेस है, तो इस वजह से क्योंकि बीच में यहाँ पर देखिए स्पेस, अगर स्पेस हटा दें तो अभी यहाँ पर अगर इसे हम रन करेंगे तो ये देखिए हेलो और वर्ल्ड यहाँ पर ये अलग अलग लाइन में है, लेकिन वर्ल्ड के पहले स्पेस नहीं है। बात समझ में आ गई? तो ये सब चीज़ें हैं, तो इनके बारे में हम आगे देखेंगे। एस्केप सीक्वेंस की पूरी लिस्ट है, अलग अलग टाइप के कई सारे एस्केप सीक्वेंस होते हैं। चलिए वापस आते हैं नोट्स की तरफ। लाइन नंबर फोर क्लियर हो गया और इसी तरह से यहाँ पर लाइन नंबर फाइव में यहाँ पर रिटर्न लगा हुआ था और लाइन नंबर सिक्स में यहाँ पर हमारा ब्लॉक ऑफ कोड कंप्लीट होता है। और यहाँ पर देखिए नोट में बताया गया है कि जो सी की स्टेटमेंट होती हैं वो हमेशा सेमी कॉलन के साथ में एंड होती हैं, ठीक है। और जैसा कि यहाँ पर मेन फंक्शन है तो इसमें यहाँ पर सेमी कॉलन की ज़रूरत नहीं होती है क्योंकि ये पूरा ब्लॉक ऑफ कोड बनता है। और जो हमने आपको थोड़ी देर पहले अभी करके भी दिखाया था, इस चीज़ को हम इस तरह से वन लाइन स्टेटमेंट में भी लिख सकते हैं, ठीक है। फिर यहाँ पर एक तीसरा पॉइंट ये है कि जो कंपाइलर है वो व्हाइट स्पेस को इग्नोर करता है, तो इसलिए ध्यान रखना है हम कितनी भी लाइनें बीच में ले सकते हैं, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। फिर यहाँ पर लाइन नंबर फाइव पे रिटर्न जीरो, इसका मतलब कि यहाँ पर हमारा मेन फंक्शन जो है वो ख़त्म हुआ, ठीक है, और उसका जो रिटर्न है वो जीरो सेट हो जाता है। फिर यहाँ पर लाइन नंबर सिक्स पे ये बताया गया है कि कर्ली ब्रैकेट जो है मेन फंक्शन का वो क्लोज करना नहीं भूलना है, मतलब इसे इग्नोर नहीं करना है, ये बंद होना कंपलसरी, क्योंकि अगर ये बंद नहीं होगा तो यहाँ पर हमें एरर देखने को मिलेगी। देखिए यहाँ पर हम प्रोग्राम को रन करते हैं तो आप देख सकते हैं हमें एरर मिल रही है, ठीक है। तो इस चीज़ का ध्यान रखना है, कर्ली ब्रैकेट क्लोज, तो अभी यहाँ पर ये प्रॉपर वर्क करेगा, ठीक है। चलिए वापस आते हैं नोट्स की तरफ। अब समझते हैं कि कमेंट क्या होती हैं सी में, कमेंट्स क्या है। कमेंट्स के बाद हम वेरिएबल्स पर पहुंचेंगे। कमेंट्स बेसिकली कुछ नहीं है, जैसे यहाँ पर कुछ ऐसा कोड है, जैसे यहाँ पर ये प्रिंटफ फंक्शन है और इसमें हम कुछ ऐसा लिख देते हैं, जैसे यहाँ पर हमने लिख दिया U P C I S S, ठीक है, U P C I S S. अब यहाँ पर UPCISS का मतलब हमें बताना हो किसी को फुल फॉर्म वगैरह, तो हम आगे यहाँ पर सिंगल लाइन कमेंट इस तरीके से यूज करके UPCISS का जो फुल फॉर्म है वो इस तरह से लिख सकते हैं। और जब हमारा प्रोग्राम एग्जीक्यूट होगा तो यहाँ पर ये कमेंट जो है वो इसको मतलब कमेंट जो है वो इग्नोर कर दी जाएगी, मतलब इसमें आप कुछ भी लिख सकते हैं। तो ये कमेंट का यूज़ हम अलग अलग कामों के लिए, कई सारे काम के लिए करते हैं। जैसे कोई ऐसा हम वेरिएबल बना रहे हैं तो उस वेरिएबल के आगे कमेंट लगा दिया कि ये वेरिएबल किस चीज़ के लिए है, और भी बहुत सारी जगहों पर कमेंट्स का इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है। जैसे यहाँ पर आप देखेंगे इसमें बताया भी गया है सिंगल लाइन कमेंट के लिए यहाँ पर हम डबल स्लैश का यूज करते हैं, ठीक है। डबल फॉरवर्ड स्लैश का यूज किया जाता है, ध्यान रखना ये फॉरवर्ड स्लैश है तो double forward slash, this is a comment. देखिए ये कमेंट है, ये भी कमेंट है, ठीक है। तो कमेंट आप इस तरीके से भी दे सकते हैं और इस तरह से भी दे सकते हैं। दोनों में डिफरेंस क्या है, देखिए डिफरेंस ये है कि अगर आप इसी लाइन के आगे कमेंट देना चाहते हैं तो इसके आगे भी इस तरीके से दे सकते हैं, ठीक है, ये हो गया। या फिर आप किसी पर्टिकुलर न्यू लाइन में कहीं भी और देना चाहते हैं तो देखिए यहाँ पर भी दे सकते हैं, ठीक है। तो ये कमेंट्स होते हैं। कमेंट्स बेसिकली यूज प्रोग्रामर के लिए होते हैं। जैसे जैसे आपको पता होगा कि जब कोई भी सॉफ्टवेयर बनाया जाता है तो उसमें बहुत सारा कोड लिखा जाता है। जब बहुत सारा कोड है तो उस कोड में कहाँ पर क्या चीज़ लिखी है ये ऐसे याद नहीं रहती, तो इसलिए प्रोग्रामर अपने मतलब याद रखने के लिए वहाँ पर कमेंट्स का यूज़ करते हैं, ठीक है, जिससे वो कभी भी अगर उसको पढ़ें तो कमेंट्स पढ़ के समझ जाएँ कि हाँ ये कोड पर्टिकुलर किस चीज़ के लिए लिखा गया है। तो सिंगल लाइन कमेंट का मतलब कि इस तरह से स्लैश लगा करके, जैसे यहाँ पर हमने लगाया डबल फॉरवर्ड स्लैश और यहाँ पर ये कमेंट, तो ये सिंगल लाइन। अगर एंटर बटन दबाएंगे तो यहाँ से ये जो हमने और एक्स्ट्रा लिखा है ये कमेंट नहीं माना जाएगा, तो ये हो गई सिंगल लाइन। अगर मल्टी लाइन कमेंट देना चाहते हैं, यानी कि यहाँ पर हम कई सारी लाइनों का यूज़ करना चाहते हैं, पूरा पैराग्राफ लिखना चाहते हैं कमेंट में, तो उसके लिए हम इस साइन का यूज़ करेंगे, सिंगल फॉरवर्ड स्लैश और एस्ट्रिक्स यानी मल्टीपल मल्टीप्लाई का साइन, और फिर यहाँ पर हम इस तरह से कमेंट दे सकते हैं। मल्टी लाइन देखिए अभी यहाँ पर कमेंट चल रहा है, और जब क्लोज करना हो तो पहले यहाँ पर एस्ट्रिक्स और फिर यहाँ पर फॉरवर्ड स्लैश, ठीक है। तो अभी यहाँ पर आगे जो लिखेंगे ये कमेंट नहीं माना जाएगा। तो बीच में यहाँ पर ये क्या है, ये हमारा मल्टी लाइन कमेंट है। मल्टी लाइन कमेंट इस तरीके से लगता है और ठीक इसी तरीके से सी एस एस जो हमारी है उसमें भी ऐसे ही लगता है, ठीक है। तो ये मल्टी लाइन कमेंट हो गया, यहाँ पर आपको समझ में आ गया होगा। नोट्स में भी देखिए बताया गया मल्टी लाइन कमेंट के लिए यहाँ पर हम सिंगल फॉरवर्ड स्लैश और यहाँ पर एस्ट्रिक्स इस साइन का यूज करेंगे क्लोज करने के लिए इस तरीके से, ठीक है। तो बीच का जो कंटेंट होगा वो हमारा क्या होगा, वो हमारा मल्टी लाइन कमेंट कहलाएगा, ठीक है। फिर इसके बाद यहाँ पर रिजर्व कीवर्ड के बारे में बताया गया है। रिजर्व कीवर्ड क्या होते हैं, तो देखिए कोई भी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज हो उसमें रिजर्व कीवर्ड जरूर आपको मिलेंगे। रिजर्व कीवर्ड का मतलब सीधा है कि ये कुछ ऐसे कीवर्ड हैं जो कि सी लैंग्वेज को बनाते समय या उसकी लाइब्रेरी को बनाते समय रिजर्व कर लिए गए हैं, जिनका इस्तेमाल आप नहीं कर सकते। आप नहीं कर सकते कोडिंग के दौरान, इसका मतलब क्या हुआ आ, कि उनको यूज ही नहीं कर सकते, कर सकते हैं। जैसे यहाँ पर आप देखेंगे जो इंट है ये क्या है, एक रिजर्व कीवर्ड है। इस आ, इस कीवर्ड को आप इस तरीके से तो यूज कर सकते हैं जिस काम के लिए वो बनाया गया है, लेकिन आप इसका जो यूज़ है वो एज अ आइडेंटिफायर नहीं कर सकते। आइडेंटिफायर क्या होते हैं उसके बारे में हम आगे डिटेल में पढ़ेंगे। आइडेंटिफायर का मतलब कि आप उस नाम से वेरिएबल नहीं बना सकते, यानी इंट नाम से वेरिएबल नहीं बना सकते, इस नाम से कोई फंक्शन नहीं बना सकते। तो ये जो वेरिएबल्स हैं, फंक्शंस हैं, तो ये सब आइडेंटिफायर कहलाते हैं। क्लास नहीं बना सकते, ऑब्जेक्ट नहीं बना सकते, तो ये होता है, ठीक है। तो ये आइडेंटिफायर्स होते हैं। तो सिंपली आइडेंटिफायर्स के बारे में आगे हम पढ़ेंगे। तो जो रिजर्व कीवर्ड है, यानी इनका यूज़ आप एज आइडेंटिफायर यानी वेरिएबल के रूप में नहीं कर सकते, फंक्शन के रूप में नहीं कर सकते। मतलब जैसे एल्स को आप कंडीशनल स्टेटमेंट में यूज करते हैं, पता है, ठीक है। ब्रेक कीवर्ड का और केस और यहाँ पर कैरेक्टर, ये एक डेटा टाइप है। तो ये ऐसे बहुत सारे यहाँ पर रिजर्व कीवर्ड हैं, इनको आप याद कर लें क्योंकि एग्जाम में पूछे जा सकते हैं रिजर्व कीवर्ड, ठीक है। तो ये रिजर्व कीवर्ड है जिनका यूज जिस काम के लिए बनाए गए हैं उसी काम के लिए हम कर सकते हैं, वेरिएबल वगैरह बनाने के लिए नहीं कर सकते, ठीक है। तो ये आपके रिजर्व कीवर्ड हैं, ये पूरी लिस्ट है, आप इसको अच्छे से याद कर लें, ठीक है। और इसमें से बहुत सारे ऐसे कीवर्ड हैं जिनका यूज भी हम करेंगे, यूज उनका पड़ेगा। जैसे आप देखेंगे रिटर्न, रिटर्न यहाँ पर देखिए लगा हुआ था पहले, तो ये रिटर्न भी क्या है, एक रिजर्व कीवर्ड ही है, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर जो वीडियो है वो काफ़ी बड़ा हो रहा है, तो ऐसा करते हैं कि जो वेरिएबल्स हैं, सी वेरिएबल्स, यहाँ से हम डायरेक्टली स्टार्ट करेंगे अगली वीडियो में। तो अगली वीडियो में हम वेरिएबल से सीधे स्टार्ट करेंगे, बाकी चीज़ें जो है वो हम पूरा आपको एक्सप्लेन कर चुके हैं पूरा बेसिक से डिटेल में। तो इस वीडियो में इतना ही रखते हैं, मिलते हैं अगली वीडियो में। Okay, so thanks for watching this video.